Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको राग Vrindavani sarang का 20 स्वरों तक विस्तार करना सिखाने वाली हूँ, जो Class 10th में क्वेश्चन नंबर 5 में आने वाला है। जो क्वेश्चन मैंने बताया था इसमें कि राग को पहचान कर उसका 20 स्वरों तक विस्तार कीजिए। तो राग केवल आपका सिलेबस में एक ही है, राग Vrindavani sarang. तो पहचानने में आप आराम से पहचान सकते हैं, कोई भी स्वर समुदाय आएगा तो वो राग Vrindavani sarang ही होगा। तो अगर उसमें से चार या कुछ ज़्यादा ऑप्शंस दे देते हैं कि इसमें से कौन सा राग Vrindavani sarang है, तो वो भी मैं अभी आपको बताने वाली हूँ कि आप उसमें से आप कैसे पहचानेंगे। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं। राग Vrindavani sarang में दोनों नी का प्रयोग किया जाता है, मीन्स शुद्ध नी जो अंडरलाइन नहीं होता है और कोमल नी जो अंडरलाइन होता है। तो इसमें इन दोनों स्वरों नी का प्रयोग किया जाता है। अब देखते हैं कहाँ पर किस नी का प्रयोग है। और इसमें वर्जित स्वर होते हैं गा और धा। गा और धा स्वर पूरी तरीके से वर्जित होते हैं। तो इसका आरोह अवरोह पकड़ सबसे पहले हमें लर्न करना है। ये आपने राग का परिचय जब आपने किया है तो भी आपको लर्न करना कंपलसरी है, क्योंकि इन्हें इन्हें भी लिखना होता है। तो इसका जो आरोह है वो है नी सा रे मापा नी सा, बहुत ईजी है, इसमें नी से शुरू है। सारे गामा पाधा नी सा में से आपने गा और धा स्वर वर्जित कर दिए हैं, मीन्स बाहर निकाल दिए हैं। उसके बाद सारे मापा नी सा, गाधा हटा दीजिए तो ये पूरी स्वर आ जाएंगे सातों स्वर में से। तो नी सा रे मा पा नी सा। जब हम नी के बाद सा का स्वर का प्रयोग करते हैं तो यहाँ पर बिना अंडरलाइन वाला नी यूज़ होगा, और जब सा के बाद सा के बाद जब हम नी का प्रयोग करेंगे तो वो अंडरलाइन वाला नी होगा। तो ये इसकी पहचान है, नी के बाद सा है तो वो है शुद्ध शुद्ध नी, और जब सा के बाद नी है तो वो है अंडरलाइन वाला नी। नी के बाद जो पा है तब भी हम ध्यान रखेंगे, जब सा नी पा, जब इस तरीके से सा के बाद वाला नी और पा से पहले वाला नी जो होगा वो अंडरलाइन वाला होगा, और पा के बाद वाला नी शुद्ध वाला होगा। तो इस प्रकार से हम इसको पहचान सकते हैं। तो इसको अवरोह जो होगा वो है सा नी पा मा रे सा। बहुत ईजी है, आपने सरगम पढ़ी होगी सारे गामा पाधा नी सा। तो सा रे गा मा पा धा नी सा में से गा और धा स्वर हटा के हमारा आरोह बन गया है, और सा नी धा पा मा गा रे सा में से गा और धा स्वर हटा के हमारा अवरोह बन गया है। तो अगर आप अंडरलाइन इसको नहीं करते हैं तो यह राग गलत माना जाएगा। तो सा के बाद जो नी है उसको अंडरलाइन जरूर करिएगा। अब इसकी पकड़ आपको याद करनी है, नी सा रे मा रे। तो आप आरोह में से देखो कैसे करना है, नी सा रे मा, यहाँ तक करने के बाद मा के बाद रे लिखना है दोबारा से। तो नी सा रे मा रे पा मा रे पा मा रे, और यहाँ पर नी सा, आधा यहाँ तक लीजिए।
फिर मा के बाद रे, फिर यहाँ से पा मा रे नी सा, तो ये आपको लर्न हो जाएगा। और इसमें जो हमारे जो नी है वो शुद्ध ही है, क्योंकि नी के बाद सा है तो ये भी शुद्ध है, ये भी नी के बाद सा है तो ये भी शुद्ध है। तो इस प्रकार से हमारी पकड़ हो जाएगी। अब देखिए मैंने इसको क्यों बताया अभी यहाँ पे 20 स्वरों तक विस्तार बताया गया है, तो इसका ये इसका कहाँ यूज़ है इसमें। तो देखिए अगर इसमें हम मैंने आरोह अवरोह और पकड़ जो इसकी हेडिंग है वो मैंने छिपा दी है और आपको डायरेक्टली लिखना है नी सा रे मा प नी सा सा नी पा मा रे सा नी सा रे मा रे पा मा रे नी सा। आपको कंटिन्यूसली लिखते जाना है बिना आरोह अवरोह और पकड़ की हेडिंग डाले हुए, तो आपका ये 20 स्वरों तक विस्तार हो जाएगा। इसका कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा स्वर हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर 20 स्वरों से ज़्यादा विस्तार आ जाता है कि 25 स्वरों तक विस्तार कीजिए या 30 स्वरों तक विस्तार कीजिए, तो आप क्या करेंगे, इसको डबल कर दीजिए, केवल आरोह डबल कर दीजिए या अवरोह डबल कर दीजिए, जैसे नी नी सा सा रे रे मापा मामा पापा नी नी सा, फिर इसको कंटिन्यूसली ऐसे लिखते जाइए तो ये स्वरों स्वर आपके बढ़ जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन आ सकता है, इसके अलाप लिखिए, तो अलाप में भी आप यही लिख सकते हैं, कंटिन्यूसली ऐसे ही लिख दीजिए। अगर दो अलाप लिखने के लिए आते हैं तो इसकी आरोह अवरोह लिख दीजिए और केवल पकड़ भी लिख, केवल पकड़ लिख देंगे तो ये भी आपका लाभ बन जाएगा। तो इस प्रकार से आप स्वरों का विस्तार कर सकते हैं, चाहे वो अलाप आए चाहे आपका स्वरों तक स्वरों का विस्तार आए, 20, 25, 30 कितने भी स्वरों का विस्तार आए आप उसको उसके अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। तो इस प्रकार राग Vrindavani sarang का 20 स्वरों तक विस्तार हमने किया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।